नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे बिहार के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि आने वाले 4 से 5 घंटों के दौरान बिहार के क्षेत्रों पर जो मौसमी बदलाव होने वाला है उसके बारे में आपको ताज़ा रिपोर्ट बताएंगे। दोस्तों, आज दोपहर के बाद बिहार के कई क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही बढ़ गई है और उम्मीद है कि अगले 4 से 5 घंटों के दौरान कई जगहों पर आंधी तूफान के साथ बारिश की गतिविधि रिकॉर्ड की जाएगी। उसके बारे में आपको ताज़ा रिपोर्ट बताएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि बिहार मौसम की सटीक जानकारी आपको रोजाना समय पर मिलती रहेगी। दोस्तों, हमारे चैनल पर यानी कि मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर 11,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। जल्दी हम 15,000 का आंकड़ा पार करेंगे। तो आपसे निवेदन है, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बादलों की आवाजाही देखते हैं तो बिहार के आज दक्षिणी पूर्वी, कुछ उत्तर पूर्वी बिहार के तराई वाले क्षेत्र हैं, यहाँ पर काफ़ी स्थानों पर बादलों की आवाजाही है और काफ़ी धुंधला मौसम यहाँ पर आज देखने को मिला है। कई जगहों पर बादलों की आवाजाही बनी हुई है। हालांकि बादल काफ़ी ऊंचाई हैं, लेकिन इन बादलों से कुछ एक स्थानों पर बारिश की अपेक्षा की जाती है। ज़्यादा आमतौर पर बारिश की गतिविधि होने वाली नहीं है, लेकिन आने वाले 24 घंटों के बाद यानी कि 29 अप्रैल से गतिविधियों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी होगी। उसके बारे में भी आपको आगे इस वीडियो में जानकारी देंगे। सबसे पहले दोस्तों, अगर हम मौसमी सिस्टमों की बात करें तो यहाँ पर कटिहार के आसपास के क्षेत्रों पर एक सर्कुलेशन है और इस सर्कुलेशन की वजह से जो बंगाल की खाड़ी की नम हवाएं हैं वो सर्कुलेशन के ऊपर से होकर जो अररिया, पूर्णिया, किशनगंज, साथ में जो मधेपुरा, सुपौल के क्षेत्र हैं यहाँ पर पहुँच रही हैं। आज यहाँ पर लगभग दक्षिणी पूर्वी जो बिहार के क्षेत्र हैं काफ़ी जगहों पर पूर्वीय हवाएं चल रही हैं और यहाँ पर बादलों का निर्माण हुआ है। झारखंड के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों के आसपास यानी कि बिहार के कुछ इलाके हैं, कुछ झारखंड के क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी अभी जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तब यहाँ पर मेघ गर्जना की गतिविधि हो रही है। गया के जो दक्षिणी पूर्वी भाग है, कुछ नवादा और जमुई के भी कुछ इलाकों पर आज दोपहर के बाद या शाम होते होते कुछ स्थानों पर मेघ गर्जना की गतिविधि हो सकती है। बाकी बिहार के जो पश्चिम चंपारण के क्षेत्र हैं, कुछ पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर और दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, सारण, साथ में सिवान, गोपालगंज के क्षेत्रों पर भी बादलों की आवाजाही रहेगी। कल से यहाँ पर कुछ गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर कुछ स्थानों पर हल्की मध्यम खंड बारिश की गतिविधि संपूर्ण जो उत्तर पूर्वी बिहार के क्षेत्र हैं, तराई वाले नेपाल से सटे इलाके हैं, कुछ यूपी के सटे इलाकों पर भी ऐसी गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। बाकी बिहार के क्षेत्रों पर राजधानी पटना, भोजपुर, बक्सर और जहानाबाद, साथ में अरवल और औरंगाबाद, साथ में रोहतास, भभुआ, लगभग सभी क्षेत्रों में मौसम शुष्क रहेगा। ज़्यादातर इलाकों पर तापमान 40 और 42 के बीच में दर्ज किया जाएगा। तो दोस्तों, आगे की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।